हेलो एवरीवन, मैं simran gumber स्वागत करती हूँ आप सबका level up learning पर। आज की ये छोटी सी वीडियो आपकी बहुत ही ज़्यादा मदद करने वाली है। इस वीडियो में मैं Projects से रिलेटेड आपके सारे डाउट्स क्लियर करने वाली हूँ, साथ में आपको टिप्स एंड ट्रिक्स बताने वाली हूँ जिन्हें फॉलो करके आप 80 प्लस 90 प्लस मार्क्स स्कोर कर सकते हो, जैसे हमारे स्टूडेंट्स अभी तक लेकर आ रहे हैं। ऑल्सो किन गलतियों के कारण बच्चों का Project रिजेक्ट होता है, मैं आपको वो गलतियां भी बता दूंगी ताकि आप वो गलतियां ना करो। बिना किसी देरी की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर आप हो जनवरी 2024 के बच्चे जिन्होंने जनवरी, फरवरी, मार्च 2024 में एडमिशन लिया है, तो आपको पता है आपके Project को सबमिट करने की लास्ट डेट 30 नवंबर 2024 है। मैम 30 नवंबर 2024 तो है, क्या ये डेट एक्सटेंड होएगी? नहीं, बिल्कुल भी ये डेट एक्सटेंड नहीं होएगी। बता रही हूं मैं, ये वाली डेट एक्सटेंड नहीं होगी। मैम क्या हम पेपर के बाद सबमिट कर सकते हैं Project? अगर आप पेपर के बाद सबमिट करते हो तो आपका इस सेशन में Project के मार्क्स नहीं लगेंगे, वो अगले सेशन पे चला जाएगा। और अगले सेशन के लिए कैसे सबमिशन होगा उसका तरीका भी आपको अभी बता देती हूँ। Let's suppose अभी आपने एग्जामिनेशन फॉर्म भर रखा है, तो आपने उसमें Project के 500 रुपये भरे हैं ना, which means ये 500 तभी तक के लिए वैलिड है कि आप 30 नवंबर तक अपने Project को सबमिट कर दो। अदरवाइज अगर आप चाहते हो कि आपके मार्क्स आगे जून 2025 वाले में लगे, तो उसके लिए अप्रैल में जब एग्जामिनेशन फॉर्म आएगा तो Project के 500 रुपीज वहां पे दोबारा से पे करने होंगे और तब नेक्स्ट सेशन में आपका Project कंसिडर होगा। तो अगर अभी आप फीस भर चुके हो तो मैं आपको सजेस्ट करूंगी 30 नवंबर से पहले पहले Project को सबमिट करा देना। मैंने पहले ही बोला था, काफी टाइम से हमारा DECE 4 के Project वाला पोर्टल नहीं आ रहा जहाँ पे ऑनलाइन अपलोड होता है, और इस बार भी नहीं आया। ठीक है जी, तो किसी पोर्टल के भरोसे बैठना मत। हार्ड कॉपी स्पीड पोस्ट करनी है दिल्ली हेड ऑफिस के एड्रेस पे। एड्रेस मैं साथ में अटैच कर दूंगी, ठीक है जी। साथ में मैंने आपको बताया हुआ है ऐसे येलो लिफाफा लेना है, उसके ऊपर सारी की सारी डिटेल्स लिख के आप ऐसे स्पीड पोस्ट करोगे इस लिफाफे में डाल के। डन हो गई बात। Speed post, registered speed post करना जिसमें वो ट्रैकिंग आईडी देते हैं ताकि उसको आप उनकी वेबसाइट पे डाल के चेक कर सकते हो, जिस भी पार्ट्स, जैसे इंडियन स्पीड पोस्ट के थ्रू भेजा तो उस पर वो कंसाइनमेंट नंबर देते हैं, उसको वहां पे डाल के आप चेक कर सकते हो कि आपका पार्सल कहाँ कहाँ पहुंच गया। और जब वहां पे दिल्ली डिलीवर्ड दिखाने लग जाए तो उसका स्क्रीनशॉट संभाल के रखना, क्योंकि कल को अगर इग्नू वालों ने कहा कि उनके पास Project नहीं पहुंचा या कोई दिक्कत हो गई है तो आपके पास प्रूफ होना चाहिए। पहली बात, क्या अपने Project की आप क्या कहते हैं जो भी सबमिशन करा रहे हो उसकी रिसीट संभाल के रखोगे। दूसरी बात, Project अगर बन गया है तो पूरे के पूरे Project की पीडीएफ बनाकर जरूर रख लो, ठीक है जी। पीडीएफ बनाकर रखोगे तो ये फायदा होगा कि कल को कोई भी दिक्कत आ जाती है तो आपके पास आपके Project का एक प्रूफ रहेगा।
दूसरी बात बहुत इंपॉर्टेंट थी, पीडीएफ बना के ज़रूर रख लेना। अगर मुझसे चेक करवानी है कि मैम इसमें कोई कमी तो नहीं रह गई, कोई दिक्कत तो नहीं रह गई, तो हमारे Level Up Learning के कॉन्टैक्ट नंबर पे भेज देना, हम देखकर बता देंगे। ठीक है जी। तीसरी बात, क्या आपको 30 नवंबर से पहले पहले अपने प्रोजेक्ट को सबमिट करना है? अब प्रोजेक्ट के अंदर आपको पता है तीन फेस होते हैं, phase one, phase two, phase three. English में, हिंदी में चरण एक, चरण दो, चरण तीन। ठीक है जी। अब आपके प्रोजेक्ट में तीनों चरण होने चाहिए, एनेक्सर्स होने चाहिए, यूट्यूब वीडियो के लिंक्स होने चाहिए, और, और क्या होना चाहिए, जो भी सारी चीज़ें आपने अटैच, जैसे आपने फ्रंट पेज पे अपनी सारी डिटेल्स लिख दी, इग्नू का आई कार्ड लगा दिया, आपने जो प्रोजेक्ट के 500 रुपीज़ भरे हैं वो भी लगा देना। अगर आप जनवरी के बच्चे हो और अभी पहली बार प्रोजेक्ट सबमिट कर रहे हो तो आपने एग्जामिनेशन फॉर्म भरते वक्त प्रोजेक्ट के 500 रुपीज़ भरे थे, वो वाली रिसीट आप प्रोजेक्ट के साथ लगाओगे। ठीक है जी। अगर आप पुराने बच्चे हो, ठीक है जी, पहले सबमिट नहीं किया था, पहली बार सबमिट कर रहे हो, तो भी आपने प्रोजेक्ट के 500 भरे होंगे एग्जामिनेशन फॉर्म पे, तो भी आप वो रिसीट लगाओगे। अगर आप कोई पुराने बच्चे हो, पहले सबमिट किया था और रिजेक्ट हो गया था, तो आपको अपने प्रोजेक्ट के साथ 1000 का डिमांड ड्राफ्ट बनवाना है इग्नू के नाम का, और वो प्रोजेक्ट के साथ लगा के भेजना है। ठीक है जी। डिमांड ड्राफ्ट आप किसी भी बैंक से बनवा सकते हो, सिर्फ इग्नू के नाम का बनेगा। डन हो गई बात, क्या क्या साथ में अटैच करना है। ठीक है जी। प्रोजेक्ट के लिए गत्ते की फाइल यूज करोगे, प्लास्टिक फाइल नहीं यूज करोगे, क्योंकि प्लास्टिक फाइल बैन है इग्नू में, तो गत्ते की फाइल लोगे। फ्रंट पेज कौन सा वाला लगाना है, वही असाइनमेंट वाला लगाना है, ये वाला लगाना है, इसके अलावा कोई और फ्रंट पेज नहीं लगेगा। जो बाकी लोग वीडियोस में दिखा रहे हैं गलत है, वो गलत एड्रेस लिखा है उस पर, ठीक है, तो वो नहीं लगाना। आगे मैम कोई ऐसा तरीका बताओ जिससे हमारे प्रोजेक्ट में भी 80 प्लस मार्क्स मिले, 90 प्लस मार्क्स मिले, जैसे आपके बाकी बच्चों को मिल रहे हैं। चलो जी बता देते हैं। आप अपने प्रोजेक्ट में अच्छी हैंडराइटिंग में प्रोजेक्ट लिखोगे, लेकिन लिखना खुद अपनी हैंडराइटिंग में है। बहुत से बच्चों को लगता है कि भाई ज़्यादा पैसे देके किसी से बनवा लेंगे और बस सबमिट कर देंगे। मैं आज भी बता रही हूँ, कल भी बताऊंगी, परसों भी बताऊंगी और पहले से भी बताती आ रही हूँ। वो चीज़ें बाय लक मान लो किसी का प्रोजेक्ट चल गया तो चल गया, अदरवाइज रिजेक्ट ही होते हैं, या पास हो भी जाएंगे तो बिल्कुल बॉर्डर लाइन पे पास होंगे, वो कभी 80-90 मार्क्स नहीं ला सकते। ठीक है, एक तो आपके पैसे गए और मार्क्स भी नहीं आए तो कोई फायदा नहीं होता, क्योंकि आप जिससे बना बनाया प्रोजेक्ट ले रहे हो उसने सिर्फ एक प्रोजेक्ट तो बनाया नहीं होगा, वैसे ही हैंड राइटिंग में 10 प्रोजेक्ट और बनाए होंगे। तो वहां इग्नू में जब ऐसे फाइलें खुलती है, डिट्टो सेम टू सेम फाइलें 10-20 आई होती है ना, रिजेक्ट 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 कर देते हैं। ठीक है जी। तो लिखना आपको खुद है अपनी हैंडराइटिंग में। ठीक है आपकी हैंडराइटिंग बुरी है, कोई बात नहीं, लेकिन खुद लिखो या अपने घर में किसी से लिखवा लो।
ठीक है। अब आपके घर में मान लो छोटी बहन है, उसकी तो हैंडराइटिंग में और Projects नहीं लिखे गए ना, तो क्या पता वो चल जाए। और कई बार रेयर केसेस में हो सकता है आपके एग्जाम से हैंडराइटिंग मैच कर ली जाए, तो कृपया करके बने बनाए तो मत लिया करो, इस कारण भी बहुत रिजेक्ट होते हैं। मैं तो तभी रिटर्न हैंड रिटन Project नहीं देती, हमसे आपको Solved Project की पीडीएफ मिलती है जिसके अंदर सारी गाइडेंस मिलेगी, सब कुछ सॉल्व मिलेगा, हम सब समझाएंगे किस जगह पे कैसे क्या करना है, लेकिन लिखना आपको होता है। I am I feel so lucky कि अभी तक हमने जितने बच्चों को Project दिए हैं सबके इतने बढ़िया बढ़िया नंबर आते हैं, ऑलमोस्ट 80 प्लस बच्चे लेके आते हैं, 90 प्लस मार्क्स लेकर आते हैं, है ना। क्यों? क्योंकि हम उनको प्रॉपर गाइडेंस दे रहे हैं, हम उनको Solved Project दे रहे हैं, तो रिजेक्ट होने का तो चांस ही नहीं एग्जिस्ट करता ना। ठीक है जी, ये बात भी हो गई। मैम पिक्चर्स लगानी ज़रूरी है? जी हाँ, आपके Project में जितनी ज़्यादा पिक्चर्स होंगी समझ लो आपके मार्क्स ऐसे हो जाएंगे, यहाँ मार्क्स आ रहे हैं पिक्चर्स से, यहाँ मार्क्स आएंगे। तो क्या करना है, जब आप स्कूल में गए तो ज़्यादा से ज़्यादा फोटोज़ खिंचवा लो, चाहे सारी एक्टिविटीज़ की नहीं भी क्लिक करा पाए, बस बच्चों के साथ फोटो दिखनी चाहिए, कुछ कुछ कर रहे हो आप, या तो बच्चों के साथ ही खड़े हो, ठीक है। तो ऐसे अगर आपने जितनी ज़्यादा पिक्चर्स लगाई उतना आपका Project अच्छा लगेगा। ये पिक्चर्स तो लगा ली, उसके बाद एक सस्ते वाला जुगाड़, मार्केट में ना पिक्चर चार्ट पेपर आते हैं, एनिमल्स का, बर्ड्स का, स्टेशनरी का, ये का, वो का, 5-10 रुपए का आ जाता है, उसके अंदर 20-25 फोटोज होती है। वो छोटी छोटी फोटोज स्टोरी से रिलेटेड अपनी जहां भी आपके Project में जो भी मिक्स एंड मैच हो रहा है वहां वहां पे लगाते जाना। वहां वहां पे जब आप लगाते जाओगे आपका Project इनोवेटिव लगेगा, क्रिएटिव लगेगा। वर्कशीट्स लगाओ कि भाई बच्चे ने ये काम करा था, बच्चे ने वो काम करा था, ये सब चीज़ें कर सकते हो। आपको 5-5 मिनट की वीडियोस बनानी है फेज़ 2 और फेज़ 3 की, यानी कि दूसरे और तीसरे चरण की। दूसरे चरण में 30 एक्टिविटीज़, तीसरे चरण में 15 एक्टिविटीज़, तो टोटल हो गई 45 एक्टिविटीज़। 45 एक्टिविटीज़ की 5-5 मिनट की वीडियोस बना के आपको यूट्यूब पे डालनी है। अगर आप ये सोच रहे हो कि एक ही दिन सारी यूट्यूब वीडियो पे डाल दोगे, अभी बनाते रह रहे हो, तो आप बिल्कुल गलत कर रहे हो, क्योंकि जब आप पहला यूट्यूब चैनल, नया नया यूट्यूब चैनल बनाते हो ना, तो एक दिन में वो आपको 5 ही वीडियो अपलोड करने देते हैं, उससे ऊपर आपकी वीडियोस अपलोड हो नहीं पाती, फिर आपके पास तो टाइम भी कम रह गया है। तो अगर आपने बना ली है तो धीरे धीरे अपनी वीडियोस को अपलोड करते जाओ यूट्यूब पे, ठीक है जी। जितनी ज़्यादा हो सके जितनी वीडियोस हैं उनको अपलोड करके फिर आप एक पेज अटैच करोगे DECE 4 project video links और नीचे एक्टिविटी 1, एक्टिविटी 2, एक्टिविटी 3 उनके लिंक्स अटैच कर दोगे। कोशिश करो ज़्यादा से ज़्यादा वीडियोस बनाने की, अगर थोड़ी बहुत कम रह गई हैं तो एंड में ये कर सकते हो, ऊपर वाली वीडियोस के जो लिंक है उन्हीं को वापस से नीचे लिख देना, एक दो वर्ड्स चेंज कर देना, क्योंकि जितना मुझे लगता है 45 की 45 तो देखो वो चेक करने से रहे, है ना। और ये वैसे ही बहुत टफ होता है कि आपके पास एक लिंक का पेज आया है और वो एक एक लिंक को टाइप करके देखे, बट ये है कि Project देख रहे हैं तो ये जरूर देखेंगे कि बच्चे ने लिखा है अच्छा यूट्यूब वीडियो का लिंक वाला पेज लगाया है, लगाया है तो मतलब बच्चे ने बनाई होगी, अब उसके अंदर क्या लिंक के अंदर क्या है ये तो देखो नहीं होता ना।
तो अगर आप करना चाहो तो ऐसे कर सकते हो अपने रिस्क पे, ठीक है जी। बट वो पेज जरूर लगा देना, वीडियो लिंक्स वाला 45 लिंक्स लिख देना, चाहे वो लिंक थोड़े बहुत ऐसे ही हो, ठीक है जी। ऑल्सो आप एनेक्सचर्स प्रॉपर अटैच करोगे हिंदी में, संशोधित संगणक 1A, संशोधित संगणक 1B, संगणक 7A, गाइड के डिप्लोमा की फोटोकॉपी और संगणक 3। संगणक 3 के एंड में 70 से मल्टीप्लाई नहीं होगा, 30 से मल्टीप्लाई होगा। यही बात अगर इंग्लिश की होगी तो इंग्लिश में आ जाएंगे revised annexure 1A, revised annexure 1B, annexure 7A, guide के डिप्लोमा की फोटोकॉपी और एनेक्सचर 3, इसमें भी एंड में 30 से मल्टीप्लाई होगा। तो ये थी मेन कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स। ज़्यादा पिक्चर्स लगाओगे अच्छा लगेगा, क्रिएटिव लगेगा। मान लो मेरा एक सैंपल है ये प्रोजेक्ट का, तो कितना सुंदर फ्रंट पेज लग रहा है ना। तो ऐसे ही सुंदर सुंदर काम करने हैं, ज़्यादा से ज़्यादा पिक्चर्स लगानी है, ज़्यादा से ज़्यादा। अब मान लो कोई एक्टिविटी है रंगों से रिलेटेड, तो हमने रंगों वाली फ़ोटो लगा दी। ऐसे जब आप काम करोगे, कोई एक्टिविटी है क्ले से रिलेटेड वर्क की तो क्ले से रिलेटेड वर्क की लगा दी, ठीक है। अब अगर स्टार्टिंग में हम देखते हैं तो टीचर जो पढ़ा रही है उसकी फ़ोटो लगा दी। ऐसे ऐसे काम करोगे तो बहुत ही बढ़िया नंबर आएंगे, कोई टेंशन की बात है नहीं। फटाफट से बना के सबमिट कर लो। अभी भी कोई बच्चा रहता है जिसने अभी तक प्रोजेक्ट बनाया ही नहीं है तो भी कोई टेंशन नहीं है। Level Up Learning का कॉन्टैक्ट नंबर स्क्रीन पर दिख रहा है, हमसे कॉन्टैक्ट कर लो, हम आपको वो वाले फटाफट जो प्रोजेक्ट बन जाते हैं वो वाला सैंपल दे देंगे और आप फटाफट बना के सबमिट कर पाओगे और वीडियो का भी जुगाड़ बता देंगे। बट बना ज़रूर लो, सबमिट ज़रूर करो। आगे बहुत जल्दी ढेर सारी वैकेंसीज आएंगी और मैं चाहती हूँ उन वैकेंसीज में आप सब एलिजिबल हो, अच्छे से एग्जाम्स की तैयारी करके उसमें भी अच्छे मार्क्स स्कोर करो। बाकी DECE का Solved Assignment लेना हो, प्रोजेक्ट लेना हो, एग्जाम्स की तैयारी के लिए मेरा कोर्स लेना हो या नोट्स लेने हो, सब कुछ Level Up Learning के कॉन्टैक्ट नंबर से मिल जाएगा। थैंक यू सो मच इतना ज़्यादा प्यार और सपोर्ट देने के लिए। यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, नीचे WhatsApp Channel का लिंक गिवन है, Telegram Channel का लिंक गिवन है, इन सबको ज्वाइन कर लेना ताकि आपको सारे अपडेट्स मिलते रहें। Thank you, thank you very much. Exams की तैयारी मैं करवा रही हूँ यूट्यूब पे, फटाफट से सारी वीडियोस देख लो। Thank you.